नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। दुनिया के साथ साथ अब देश में भी दबे पांव मंकी पॉक्स दस्तक दे रहा है। देश में अब तक कुल पांच मामले मंकी पॉक्स के आ चुके हैं। तीन मामलों की पुष्टि पहले ही केरल में कर दी गई है। अब दिल्ली में मंकी पॉक्स का दूसरा मामला सामने आया है। दिल्ली में मंकी पॉक्स का एक और संक्रमित मरीज मिला है, जिसे दिल्ली के लोकनायक जयप्रकाश अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। कहा जा रहा है कि मरीज की विदेश यात्रा का रिकॉर्ड मिला है और इसी अस्पताल में मंकी पॉक्स के एक और मरीज का इलाज चल रहा है, जिसे पिछले शनिवार को भर्ती किया गया था। नए मरीज के साथ भारत में मंकी पॉक्स के पुष्ट मामलों की संख्या पांच हो गई है, जो कि स्वास्थ्य विभाग के लिए एक चिंता का विषय है। वहीं दक्षिणी राज्य तेलंगाना में एक संदिग्ध मरीज का इलाज चल रहा है और उसका सैंपल पुणे की लैब में भेजा गया है। दिल्ली के एलएनजेपी अस्पताल में इससे पहले चौंतीस वर्षीय जो शख्स मंकी पॉक्स को लेकर भर्ती हुआ था, उसने विदेश यात्रा नहीं की थी, लेकिन घरेलू यात्रा जरूर की थी। उसकी हालत फिलहाल स्थिर बताई जा रही है। वहीं तेलंगाना में मिले संदिग्ध मरीज ने हाल में कुवैत की यात्रा की थी। बीस जुलाई को उसने बुखार की शिकायत की थी और उसके शरीर पर चकत्ते पड़ गए थे। इसके बाद उसे कामारेड्डी जिले के अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। पुणे से उसके सैंपल का रिजल्ट आना बाकी है। आपको बता दें कि देश भर में स्वास्थ्य विभाग इस बीमारी को लेकर चौकन्ने हैं। उत्तर प्रदेश में अभी इस बीमारी का एक भी केस सामने नहीं आया है, लेकिन योगी सरकार ने खतरे को भांपते हुए इससे निपटने की तैयारी शुरू कर दी है। उत्तर प्रदेश स्वास्थ्य महानिदेशालय के निर्देश पर कोविड अस्पतालों में दस दस बेड मंकी पॉक्स के मरीजों के लिए अभी से आरक्षित कर दिए गए हैं। मंकी पॉक्स की चुनौती से निपटने को लेकर सभी अस्पताल प्रभारियों को दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। प्रदेश भर में ब्लॉक स्तर पर अधिकारियों और कर्मचारियों को ऑनलाइन प्रशिक्षण दिए जाने की बात सामने आई है। वहीं प्रशासन तैयारियों पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नजर रखेगा। मंकी पॉक्स के गंभीरता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि हाल में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इसे वैश्विक सार्वजनिक आपातकाल घोषित किया है। डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक दुनिया के पचहत्तर देशों में अब तक मंकी पॉक्स के सोलह हजार से ज्यादा केस सामने आ चुके हैं। वहीं अफ्रीका में मंकी पॉक्स से पांच मरीजों की मौत भी हो चुकी है। इसे लेकर यूएन के हेल्थ डिवीजन की तरफ से इस बीमारी को लेकर अंतर्राष्ट्रीय चिंता की पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी की घोषणा कर दी गई है। दरअसल मंकी पॉक्स भी एक वायरस जनित बीमारी है और इसकी पहचान तेज बुखार, त्वचा के घाव, दाने और लिम्फ नोड्स में सूजन से की जाती है। हालांकि जानकारों का कहना है कि ये बीमारी संक्रमण तो फैलाती है, लेकिन इसका मरीज ज्यादातर चार हफ्तों के बीच खुद ब खुद ठीक भी हो जाता है। इसीलिए इससे ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है और ये कोरोना की तरह तेजी से फैलता भी नहीं है। लेकिन सतर्कता बहुत ज़रूरी है, सोशल डिस्टेंसिंग भी ज़रूरी है।
हेल्थ एक्सपर्ट भी बताते हैं कि मंकी पॉक्स से घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, लोगों को बस ज़्यादा अलर्ट रहना होगा। मंकी पॉक्स एक हल्का संक्रमण है जिसमें चेचक जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि मंकी पॉक्स मनुष्यों में श्वसन बूंदों और रोगियों के शरीर के तरल पदार्थ के संपर्क में आने से फैलता है। मरीजों को आइसोलेट करके और उनके संपर्क में आए लोगों की पहचान करके इसे फैलने से रोका जा सकता है। साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि इस समय बारिश का मौसम है और इसीलिए और भी सावधानी की ज़रूरत है, क्योंकि वातावरण में नमी काफ़ी हो जाती है, जिसकी वजह से वायरस और सक्रिय हो जाते हैं और तेज़ी से फैलते हैं। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी website www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।